Hello friends, welcome back to my channel. मैं खुशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स। और आज मैं बात करूँगी गुलाब के बारे में, क्योंकि बहुत सारी ऐसी आ, मेरी फ्रेंड है जिनके गुलाब में सात पत्तियाँ नौ पत्तियाँ निकल रही है। तो इस क्या ये आपकी प्लांट के लिए अच्छा है, सही है उनको रखना? और अगर फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो एक सीक्रेट fertiliser भी आपके साथ शेयर करूँगी फ्रेंड्स। अगर चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो बहुत जल्दी आप तक पहुंच जाए। और आप देख सकते हो ये जो मेरी गुलाब की प्लांट है, इस पर ढेर ढेर कलियाँ आई हुई है और हर रोज़ ढेरों फ्लावरिंग मैं तोड़ती रहती हूँ पूजा के लिए। तो चलो फ्रेंड्स, देर ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करती हूँ। अगर चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बहुत जल्दी पहुँच जाए और वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कीजिए। तो चलो देर ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करती हूँ। गुलाब के प्लांट में पांच पत्ती एक साथ होना ये नॉर्मल आम बात है, लेकिन अगर आपकी पत्तियों में एक साथ, जैसे कि इस पे सात पत्ती है, कोई कोई पत्तियों पे नौ पत्ती एक साथ है, तो ये जो पत्तियां है देखो इसके कलर आप देखो, और पांच पत्ती वाले जो जंगली पत्ती होगी उसके कलर आपको एकदम ग्रीन नज़र आएंगी। और इस पे देखो कलियां भी है और इस पे भी सात और नौ पत्ते है, देखो इस तरीके से सात पत्ती है, ये भी सात पत्ती है, लेकिन इस पे इस तरह की कलियां आ चुकी है। ये हुआ है fertiliser के कारण, खाद के कारण इस पे ये हेल्दी हो गई है और इस पे पांच पत्ती की जगह सात पत्ती आ चुकी है। अगर आप देखोगे कि आपकी गुलाब की पत्ती इस तरह की कलर में है तो ये नॉर्मल आम बात है इस तरीके की, लेकिन जो पत्तियां एकदम ग्रीन कलर की है, मेरी और एक प्लांट है जिसको आपको दिखाऊंगी जिसकी पत्ती एकदम ग्रीन है, तो आप समझ जाओ कि वो जंगली पत्ते हैं, उस टाइम पे फ्लावरिंग नहीं होगी, ठीक है। तो उसको आपको कट करके फेंक देना है। कभी-कभी क्या होता है, ज़्यादा खाद या फिर अच्छी मिट्टी और प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाने से पाँच पत्ती की जगह सात पत्ती नौ पत्ती निकल आती है, जैसा कि मेरी इस प्लांट पे है। इस पे सभी स्टेम पे आपको सात पत्ती नौ पत्ती दिखेंगी, लेकिन इस पे साथ साथ फ्लावरिंग भी हो रही है। तो ये जंगली पत्तियाँ नहीं है, ये fertiliser के कारण इसकी ग्रोथ अच्छी है, तो इसकी जो पाँच पत्ती की जगह सात पत्ती आ गई है। तो चलो मेरे दूसरे एक प्लांट भी दिखाती हूँ आपको। तो फ्रेंड्स देखो ये मेरी और एक प्लांट है जिस पे फ्लावरिंग नहीं हो रही है और ये जो आप देखो सात पत्ती निकल चुकी है। ये वाला जो स्टेम है इस पे फ्लावरिंग कभी नहीं होगी और ये सिर्फ इसको मैं जो भी खाना दूंगी ये खा के लंबी होती जाएगी, बड़ी होती जाएगी और इसकी ग्रोथ इससे बहुत जल्दी इसकी ये ग्रोथ पकड़ लेती है। तो हमें क्या करना है, जब इस तरीके की स्टेम आपको दिखे और ख़ास करके जैसे कि यहाँ से इस तरीके की स्टेम निकले तो आपको यहाँ से जल्दी से कट कर देना है, नहीं तो क्या होगा, ये आप इस तरीके की स्टेम को अगर आप बढ़ने दोगे इस पर फ्लावरिंग तो होगी ही नहीं, और इसकी जो, इसको आप जो भी खाना दोगे ये सब कुछ अपने आप खा के बड़ा होता रहेगा और ये जो मेन प्लांट है वो आपके ख़राब हो जाएंगे। तो आपको साथ साथ क्या करनी है, जल्दी से जल्दी हो सके आप यहाँ से इसको एकदम यहाँ से कट कर दो। इसको कट करके आप फेंक दो। और इस पे भी फ्लावरिंग भी नहीं हो रही है, हालांकि मैं बहुत अच्छी फर्टाइल मिट्टी पे इसको लगाया हूँ, इसे फ्लावरिंग भी कम हो रही है। तो आपको क्या करना है आपको दिखाती हूँ। ये है, अगर आपके गुलाब में फ्लावरिंग नहीं हो रही, ये खाने वाला जो बेकिंग सोडा है, ये खाने वाला बेकिंग सोडा है, इसको आप दे के देखो आपके प्लांट पे फ्लावरिंग हो जाएगी। तो ये जो बेकिंग सोडा है इसको आपको हाफ चम्मच इस तरीके से आपको हाफ चम्मच ले लेना है। हाफ चम्मच से भी मैंने कम लिया है और आप इसको इस तरीके से साइड से दे दो। बहुत जल्द जो ज़्यादा है वो आपको नहीं देना है, इस तरीके के आप साइड से दे दो। मैंने इसको राइस हस्क पे लगाया है, राइस हस्क और मिट्टी पे इसको लगाया था। मिट्टी बहुत अच्छी है, एकदम फर्टाइल मिट्टी पे लगाया हूँ, लेकिन इस पर फ्लावरिंग कम हो रही है, फ्लावरिंग हो ही नहीं रही है। तो आप क्या करो, महीने में एक बार आप दूसरी जितनी भी fertilizer है उसके साथ साथ आप जो बेकिंग सोडा है उसको आप दे के देखो, आपको लगभग हफ्ते भर में आपकी जो प्लांट है उसमें फ्लावरिंग हो जाएगी। मैं ये जो बेकिंग सोडा है मैं अपनी दूसरे गुलाब में भी जो अपने आपको दिखाई थी उस पर भी बेकिंग सोडा का इस्तेमाल मैं कर चुकी हूँ। बेकिंग सोडा को मैं घोल के इस पर दे रही हूँ हफ्ते में एक बार, दूसरे लिक्विड fertilizer के साथ साथ हफ्ते में एक बार मैं इसको भी दे रही हूँ। तो इस पर बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी हो रही है, आपने देखा है मेरी कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो आप बेकिंग सोडा को दे के देखो, आपके प्लांट पे अच्छी फ्लावरिंग होगी। और ये जो देने का टाइम है बेकिंग सोडा आप जब भी दोगे शाम के वक्त ही देना, धूप में इसको नहीं रखना है। तो अगर शाम को दोगे तो पूरी रात पे ये एब्जॉर्ब कर लेगी और आपके प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यही ख़त्म करती हूँ। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छी रहिए, चारों तरफ ग्रीन बनाइए। Thank you.